मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों साल 2022 में नरक चतुर्दशी कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, नरक चतुर्दशी की पूजा विधि व महत्व क्या है और चतुर्दशी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों नरक चतुर्दशी कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाए जाने वाला एक त्यौहार है। इसे नरक चौदस, रूप चौदस और रूप चतुर्दशी भी कहा जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार इस दिन मृत्यु के देवता यमराज की पूजा करने का विधान है। दीपावली से ठीक एक दिन पहले मनाए जाने की वजह से इसे नरक चतुर्दशी या छोटी दिवाली भी कहा जाता है। नरक चतुर्दशी के दिन शाम के समय दिए जलाए जाते हैं। इस दिन यमराज की पूजा करके अकाल मृत्यु से मुक्ति पाने की कामना की जाती है। इसके अलावा नरक चतुर्दशी के दिन प्रातःकाल सूर्य उदय होने से पहले शरीर पर तिल्ली का तेल लगाकर चिचड़ी की पत्तियां पानी में डालकर स्नान करने से नरक के भय से मुक्ति मिलती है और मनुष्य को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। नरक चतुर्दशी के दिन प्रातःकाल सूर्य उदय से पहले स्नान करने का महत्व है। इस दिन तिल के तेल से शरीर की मालिश करनी चाहिए। उसके बाद चिरचिरी के पत्ते को सिर के ऊपर से चारों ओर तीन बार घुमाने के बाद फिर स्नान करें। नरक चतुर्दशी से पहले कार्तिक कृष्ण पक्ष की अहोई अष्टमी के दिन एक लोटे में पानी भरकर रखा जाता है और उसी पानी को नहाने के पानी में मिलाकर स्नान करने की परंपरा है। मान्यता है कि ऐसा करने से नरक के भय से मुक्ति मिलती है। स्नान करने के बाद दक्षिण दिशा की ओर हाथ जोड़कर यमराज से प्रार्थना करें। ऐसा करने से मनुष्य द्वारा वर्ष भर किए गए पापों का नाश होता है। नरक चतुर्दशी के दिन शाम के समय सभी देवताओं का पूजा करने के बाद तेल के दीपक जलाकर घर के बाहर व कार्य स्थल के प्रवेश द्वार पर रख दें। मान्यता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी जी सदैव घर में निवास करती हैं। नरक चतुर्दशी को रूप चतुर्दशी या रूप चौदस भी कहते हैं। इसलिए रूप चतुर्दशी के दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से सौंदर्य की प्राप्ति होती है।
इस दिन अर्धरात्रि के समय में घर के अंदर से सभी बेकार की वस्तुएं निकालकर फेंक देना चाहिए। इस परंपरा को दरिद्र निस्सारण कहा जाता है। मान्यता है कि नरक चतुर्दशी के अगले दिन दिवाली पर लक्ष्मी जी घर में प्रवेश करती हैं, इसलिए दरिद्र यानी गंदगी को घर से निकालकर फेंक देना चाहिए। मित्रों, आपको बता दें कि वर्ष 2023 में नरक चतुर्दशी 12 नवंबर दिन रविवार के दिन मनाई जाएगी और अभ्यंग स्नान का शुभ मुहूर्त है सुबह पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर सुबह छः बजकर चालीस मिनट तक रहेगा, यानी स्नान करने की कुल अवधि होगी एक घंटे बारह मिनट। चतुर्दशी तिथि शुरू होगी 11 नवंबर 2023 को दोपहर एक बजकर पचपन मिनट पर और चतुर्दशी तिथि खत्म होगी 12 नवंबर 2023 को दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर।